कहानी की शुरुवात पिछली फिल्म की एंडिंग के बास से होती है जहां पर हम डालटन और जोश को एक थेरपिस्ट के पास देखते हैं थेरपिस्ट उनके दिमाग से बुरे हादसों की यादों को मिटा रहा होता है अब 9 साल बाद हम जोश और उसके पूरे परिवार को एक फुनरल में देखते हैं ये फुनरल जोश की माँ का ही होता है सबी दुखी होते हैं और लोगों दुआरा डालटन को बताये जाता है कि उसकी दादी एक अच्छी विखती थी हमें पता चलता है कि जोश और रेनाय का आप डिवोस हो चुका है इसके पीछे जोश की कई सारी प्रोब्लम्स थी जिस वज़े से वो अपने बच्चों को लेकर हमेशा सही इंसेक्योर रहता था इसलिए अब रेनाय जोश को डालटन को इसकुल छोड़ने और अपने बच्चों का ध्यान रखने को बोलती है जिस पर जोश मान जाता है अब जोश यहां से निकलने लगता है रास्ते में उसे वही थेरपिस्ट मिलता है बट यादाश बूलने की वज़े से वो उसे पैचान नहीं पाता थेरपिस्ट उसकी मा की तारीफ करता है और वहां से निकल जाता है अब जोश डोलटन को उसके इसकुल छोड़ने के लिए निकलता है तब भी हम एक काले साय को जोश के पीचे आते हुए देखते हैं कुछ दिनों बाद जोश और डोलटन इसकुल में मिलते हैं अब जोश डोलटन के रूम में आ जाता है और उसकी मा का सामान निकालने में उसकी मदद करता है डोलटन एक पैंटिंग दिखाते हुए बोलता है कि ये मेरी दादी की पैंटिंग है जिसे उसने बनाया है बट उसे ये भी अफसोस होता है कि अभी तक उसने अपने फादर की पैंटिंग नहीं बनाई है अब यहाँ पर डोलटन की रूम पार्टन किम आती है डोल्टन बोलता है कि उसे लड़की खिशात रूम शेयर करने में प्रोब्लम है जिस पर किम बोलती है कि वो इसके बारे में फेकल्टी से बात करेगी अब जोश को कई दिनों से कुछ अजीब लग रहा था डोल्टन उसे वहाँ से जाने को बोल देता है जिस पर जोश दुकी होके वहाँ से चला जाता है क्योंकि कभी भी अपने बच्चों को समझी नहीं पाया था जिसके बाद किम डोल्टन से बोलती है कि उसे एक दो दिन में दूसरा रूम मिल जाएगा जिस पर डोल्टन बोलता है कि वह यहाँ पर पेंटिंग सीखने आया है और वह जादा किसी से बोलता नहीं है अब किम लाइट ओफ कर देती है जिस पर डोल्टन डर जाता है और बताता है कि बच्पन में उसके साथ कुछ बुरा हुआ था और अब उसे इसलिए अंदेरे से डर लगता है अगले दिन डोल्टन अपने स्कुल जाता है टीचर सभी स्टूडेंट को बोलती है कि तुम्हें पेंटिंग अपने मन से करने चाहिए और फिर वो सभी को मन से सोचकर एक पेंटिंग मनाने को बोलती है जिस पर डोल्टन भी सुचता है और एक डोर को पेंट करता है अपने पेंटिंग में तभी उस पेंटिंग वाले डोर में से एक डरावना हाथ बहां निकलकर डोल्टन को गाहिल कर देता है ये चीज उदर जोश भी महिसूस कर रहा था अब डोल्टन देखता है कि उस हाथ में से खुन टब अगरा था जो अब पेंटिंग पर लग गया था अब जोश को वहाँ से डरावने ख्याल याद आने लगते जिस पर वो वापस से अपने ब्रेन का टेस्ट कराने चला जाता है मशीन में जाते ही लाइट चली जाती है अब जोश मैसूस करता है कि एक मॉंस्टर उसकी तरफ आगे बढ़ रहा है डोक्टर उसे अब मशीन से बहाँ निकालते है और बताते है कि कोई भी लाइट नहीं गी है बलकि तुम ही 15 मिनिट से बेहोस थे अब डोल्टन अपने रूम में उस डोर वाली पेंटिंग को रेड कलर करने लगता है तब ही एक मॉंस्टर उसे पकड़ लेता है लेकिन तब ही किम वहाँ पर आ जाती है अब किम डोल्टन को उसके साथ एक पार्टी में जाने को बोलता है कि तुम्हारी दिमाग में कोई बिमारी नहीं है हो सकता है कि तुम्हारी लाइफ में चल रही परेशनियों के वज़े से तुम्हारी मेमोरी लोस होता है या फिर तुम्हारे परिवार में पेले किसी को ये दिमागी बिमारी होगी जिस पर जोश बोलता है कि वो तो अपने पिता के बारे में भी नहीं जाना डोक्टर उसे बोलता है तो पता करूँ अब डोल्टन किम के साथ पार्टी में आता है जहां पर माइक नाम का एक लड़का सभी को बता रहा होता है कि कुछ दिनों पहले उनका एक साथी एक्सिडेंट में मारा गया है और क्योंकि अब बहुत दिन हो चुके तो उनने उसे भुला कर एंजोई कनना चीए उसके बाद किम डोल्टन को उपपर वाले रूम में लेकर चली जाती है जिसके बाद डोल्टन को एक रूम में लड़के के रोने की आवाज आती है ये रूम इस घर के मालिक माईक का ही होता है डोल्टन उसके अंदर जाता है जहां उसे एक लड़का मिलता है जो उससे हेल्प मांग रहा होता है वो बोल रहा होता है कि डोर को जल्दी से बंद कर दो, वन्ना वो आ जाएगा अब एक monster वहाँ पर आने लगता है, डोल्टन डर के मारे बेट के नीचे चला जाता है तब ही वो लड़का डोल्टन पर उल्टी कर देता है, अब डोल्टन चलाता है और किम वहाँ पर आ जाती है जो उसे कुछ नहीं हुआ बोलती है, उसके बाद माइक भी वहाँ पर आ जाता है यानि कि वो अब अपने शरीर को देख रहा था, जिससे वो अलग हो गया था यानि कि डोल्टन की आत्मा, अब डोल्टन एक टोस लेता है और किम के रूम में जाता है वहाँ जाकर वो उसके इंस्टूमेंट को बचाने लगता है रियल वर्ड में किम भी उसे महसूस करती है और जाग जाती है जिस पर डोल्टन वहाँ से भाग जाता है किम को पता था कि ये सब डोल्टन की ही शरारत है अब उस एस्टरल वर्ड में एक मॉंस्टर भी डोल्टन के पीछे पढ़ चुका था जिससे बसते हुए वो वापस अपने शरीर में आ जाता है अब किम भी डोल्टन के पास आकर भढ़गने लगती है जिस पर डोल्टन कीम को बताता है कि वो एस्टरल प्रोजेक्शन कर पा रहा है और ये जब से शुरू है जब से उसने वो रेड डोर वाली पैंटिंग बनाई उदर जोश अपनी फैमली की फोटोस देखकर अपनी भूलने की बिमारी से लड़ रहा था तब ही उसे वही काली परचाई जो हमने इस टार्टिंग में देखी थी दिखाई देने लगती है जोश उसे ब्रह्म मान का जैसी अपने एक काम पर जाता है वो परचाई उस पर अटेक कर देती है जोश भी उसे मानने के लिए आगे बढ़ता है मगर वो परचाई उसे उठा के फेक देती है जिससे वो वेहोश हो जाता है और जब वो जाकता है तो वो भी एश्रल प्रोजेक्शन कर पा रहा था जहां उसे एक बॉक्स मिलता है जिसे छूते ही वो वापस अमनी दुनिया में आ जाता है अब हम डोल्टन को उसकी क्लास में देखते हैं जहां पर टीचर सभी को एक मोंस्टर की पेंटिंग दिखाती है और बताती है कि इस पेंटिंग को बनाने वाला अपनी फेमिली परशानियों की चलते ऐसा मेसूस किया कि वो अपने बेटे को खा रहा है और इसी को उसने पेंट किया है उसके बाद सभी पेंटिंग करने लगते है अब डोल्टन को भी अपने बच्पन की चीज़े याद आने लगती है उदर जोस उस बोक्स को अपने पास पाता है अब हम डोल्टन की पेंटिंग देखते हैं जहाँ पर इस बार उसने रेड डोर के साथ एक मोंस्टर भी बनाया था लेकिन अभी भी उसका विजन अधुरा ही था डोल्टन बोलता है कि जो लड़का उसे माईक के घर में मिला था वो उसे डोर बन करने को बौल रहा था तो शायद वो इस पेंटिंग की डोर की बात कर रहा था ऐसा डोल्टन को लग रहा था और वो वही एश्टल प्रोजेक्शन से वापस जाना चाता है क्योंकि उसे लग हुई है तब ही वहाँ पर किम आती है जो उसे बताती है कि उसने नेट पर पढ़ाए कि ये सब चीजे जो डोल्टन कर पा रहा है उसे एस्टल प्रोजेक्शन कहते हैं जिसमें एक व्यक्ति अपने शरीर को छोड़ कर आत्मा के रूप में एक दूसरी दुनिया में चला जात है अब डोल्टन और किम घर पर आते हैं और डोल्टन इस टोर रूम में एस्टल प्रोजेक्शन करने लगता है किम देखती है कि डोर अपने आप ही खुल जाता है यानि कि डोल्टन अब अपने शरीर को छोड़ चुका था उस दुनिया में जा चुका था वो माइक के खड़का नहीं मिलता अब डोल्टन वापस आही रहा होता है कि तब ही वो मोंस्टर उसे पकड़ लेता उदर किम को भी मोंस्टर पकड़ लेता है जो कि डूर पर खड़ी ती इब वो बेहोस mask की आत्मा वापस भाग कर आती है और अपने शेरीं में वापस आती है उसके किम भी होश में आ जाती है, अब किम उसे अपने से दूर रहने को बोलती है, क्योंकि ये सब अब बहुत ज्यादा खतलनाक होता जा रहा था, उदर जोश अब उस लेटर को पढ़ने लगता है, जोश को पता चलता है कि उसके पिता एक दिमागी मरीज थे, जो कि एस्टर प् करने के लिए बैस्पेंट में छुप गए थे, अब डोल्टन को भी कुछ याद आता है, वो अपने रूम में जाकर पेंटिंग को पूरा करने लगता है, वो एक मॉंस्टर की पेंटिंग बनाता है, जो कि उसके पिता जोश ही थे, जो कि बचपन में उन्हें मानने आये थ कि बचपन में वो एक मॉंस्टर बन गया था, और उसने उसके ही बच्चों को मानने की कोशिश की थी, अब जोश रेनाय को बताता है कि उसे उसके पिता दिखते हैं, रेनाय बताती है कि शायद उसके पिता उसकी मदद करना चाते है, जोश उसके पिता से नाराज था, क्य जिस पर रहनाई भी उस पर भड़कती भी बोलती है कि जोश ने इन सब चीजों के चलते एक मॉंस्टर बनके उनको मानने की कोशिश की और यही वज़े थी कि आज तक जोश के बच्चे उससे डरते हैं और इसी कारण उनका डिवोस भी होगा था तब भी फोश्टर वहां आ जिसमें डोल्टन छोटा था जब वो अपने पिता को एस्टरल वर्ल्ड में ही रोक सकता था यह रहनाई बताती है और रहनाई उसे एस्टरल वर्ल्ड में जाने को बोलती है और वहीं से जोश मॉंस्टर बनके आया था और अब वो रहनाई को दूर फेक देता है और वो ड अब तक डोल्टन पूरी तरीके से मोंस्टर बन चुका था जैसे ही गेम आगे बढ़ती है डोल्टन मोंस्टर की रूप में उसे पकड़ने के लिए भागता है एस्टरल वर्ड में डोल्टन दुखी होता है तब ही वहाँ पर जोस आ जाता है और अब वो देखता है कि रियल डोल्टन को उसकी आत्माओं से मुकावला करने के लिए बोलती है और डोल्टन दूसरी दुनिया में आजाद होने पर बेऊस होता है और तब किम उसे सुलाती है जहां पर दूसरे मोंस्टर अब आगे बढ़ने लगते है और किम डर जाती है बहीं एस्टरल वर्ड में जो डोल्टन की बोड़ी पर कबजा करने के लिए आ चुके थे किम उन मोंस्टर को रोक रही थी जैसे ही डोल्टन उस डोर को बंद करता है वो रियल वर्ड में जाग जाता है अब जोश जो की अभी भी एस्टरल वर्ड में ही था उसकी हालत खराब होने लगती है जिसका असर रियल वर्ड में उसकी बोड़ी पर दिख रहा था जिसे रहनाय देखकर दुख हो जाती है अब वो मोंस्टर जोश को मानने के लिए आगे बढ़ता है मगर जोश उसे दखका दे देता है और अब वो मोंस्टर एक दिवार में केड़ हो जाता है क्योंकि रियल वर्ड में दोल्टन उस पेंटिंग को लाल रंग से बरबाद गर रहा था उसके बाद जोश को अपने पिता दिखाई देते हैं जिने देखकर वो बहुत ज्यादा खुश होता है उसके पिता चमक कर एक लाइट बन जाते है जिसे पकड़कर जोश आगे बढ़ने लगता है इसके बाद वो रियल वर्ड में आ जाता है और जाग जाता है फिर वो रेनाय को बताता है कि अब वो सेफ है और डोल्टन से उसकी बात कराता है इसके बाद अगले दिन जोश रेनाय से मिलने जाता है जिस पर रेनाय उसे यहाँ आने जाने को बोलने लगती है जोश उसे हाँ बोलकर वहां से निकलता है और रास्ते में उसे एलिस मिलती है जो उससे पाश्ट के बारे में बात करने लगती है और बोलती है कि वो जल्दी अपनी मां से भी मिलेगा इस पर जोश खुश हो जाता है और जैसे ही वो एलिस की तरफ दुबारा देखता है तो एलिस वहां से गायब हो झाल झाल